दोस्तों, अगर आप ट्रेन से अक्सर सफ़र करते रहते हैं तो आप सभी को पता होगा कि इंडियन रेलवे अपने ट्रेन की टाइमिंग में समय समय पर कुछ ना कुछ बदलाव करता रहता है। कभी ट्रेन का रूट डाइवर्ट हो जाता है, कभी ट्रेन कैंसिल हो जाती है या कभी कभार मौसम की वजह से ट्रेन्स काफ़ी लेट आती हैं। तो ऐसे में अगर आप एक पैसेंजर हैं तो घर से निकलने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आपकी ट्रेन का एक्चुअल टाइमिंग क्या है, आपके प्लेटफॉर्म पर कितने बजे आने वाली है और कहीं आपकी ट्रेन का रूट डाइवर्ट तो नहीं या फिर ट्रेन आपकी कैंसिल तो नहीं की गई है। तो इन सारी information को आप गवर्नमेंट की ही एक एप्लीकेशन है जिसके माध्यम से लाइव ट्रैक कर सकते हैं। आपकी ट्रेन कहाँ है, उसका जो Live Status है, सारी information को आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही हासिल कर सकते हैं। तो कैसे करना है हम इस video में लाइव देखने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं।
किसी भी ट्रेन की लाइव स्थिति को जानने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पे आना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है NTES। इतना लिख करके सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके की एप्लीकेशन आएगी। तो आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद में आपको ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन को फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। तो यहाँ पर अभी ये इंग्लिश लैंग्वेज में एप्लीकेशन है, तो अगर आप इसकी लैंग्वेज को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको इंग्लिश और हिंदी के दो ऑप्शन मिल जाते हैं। तो अगर आप यहाँ पर लैंग्वेज को चेंज करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे हिंदी लैंग्वेज में सारी चीज़ें कन्वर्ट हो चुकी हैं। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन आपको मिल जाता है स्पॉट Your Train का। स्पॉट Your Train के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ट्रेन का नेम या फिर ट्रेन का नंबर फिल करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर दोनों में से कोई भी एक चीज़ आप फिल कर सकते हैं। ट्रेन नंबर आपको 5 डिजिट का मिलता है जो कि आपके टिकट पर प्रिंटेड होता है। इसके अलावा डायरेक्टली ट्रेन का नेम भी आप टाइप कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ट्रेन का नंबर टाइप कर देता हूँ जो कि 5 डिजिट का होता है। मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ। ट्रेन का नंबर फिल करते ही आपके सामने उस ट्रेन का जो भी नेम होगा यहाँ पर ऑटोमेटिक सर्च होकर के आ जाता है। उसी के साथ में आपको एक नीचे की तरफ ऑप्शन दिया गया है, तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इतना करते ही आपके सामने जर्नी स्टेशन की लिस्ट आ जाती है। तो यहाँ पर आप जिस भी स्टेशन से ट्रेन को लेना चाहते हैं आपको चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पर सपोज मैं झांसी से ट्रेन को लेना चाहता हूँ तो झांसी के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है डेट का। तो यहाँ पर जिस भी डेट को आप यात्रा करने वाले हैं आपको चूज़ कर लेना है और यहाँ पर आपको शो स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। शो स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आता है। यहाँ पर आपकी जो भी ट्रेन आपने चूज़ की है उसका जो टाइमिंग है आपकी सारी information दिखाई जा रही है। उसी के साथ में आप यहाँ पर देखेंगे कि जो भी ट्रेन को आप चूज़ किए हैं उस ट्रेन का जो अराइवल टाइम है, जो डिपार्चर का टाइम है, यहाँ पर सारी information को आप देख पाते हैं।
तो यहाँ पर आप देखेंगे 23 मिनट को ये ट्रेन आने में ही लेट है, वहीं जाने के समय में भी 18 मिनट लेट यहाँ से जाएगी। इसी के साथ में नीचे आप देखेंगे तो अपकमिंग स्टेशन और नेक्स्ट स्टेशन के बारे में बताया गया। तो आप देखेंगे अपकमिंग स्टेशन आपको इर्चिक रोड करके दिखाया गया है और साथ ही में आप यहाँ पर देखेंगे नेक्स्ट स्टॉपेज है झांसी का। तो यहाँ पर अगर आप डिटेल में देखना चाहते हैं कि ट्रेन का Live Status क्या है तो यहाँ पर आपको शो फुल रनिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सो फुल डिटेल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक चार्ट बन के आ रहा है, जहां पर आप देखेंगे कि आपके सामने उस रूट के जितने भी स्टेशन हैं उनके नेम दिखाए गए हैं और जो भी स्टेशन से ये ट्रेन गुजर के आ रही है यहाँ पर आपको उनका टाइमिंग भी दिया गया है, क्या अराइवल का टाइम रहा है और क्या डिपार्चर का समय रहा है। यहाँ पर दोनों ही इंफॉर्मेशन को आप देख पाते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो ट्रेन है उसका जो नेक्स्ट स्टॉपेज है झांसी, आपको यहाँ पर दिखाया गया है। ये ट्रेन उरई स्टेशन को छोड़ चुकी है और झांसी पहुंचने से पहले इस ट्रेन का जो पहला स्टॉपेज था उरई, और अभी आप देखेंगे किस स्टेशन पर ये ट्रेन पहुंच चुकी है। तो यहाँ पर आपको पुरौना करके एक स्टेशन दिखाया गया जिस स्टेशन पर ये ट्रेन पहुंच चुकी है। और वहीं आप देखेंगे एक नेक्स्ट स्टॉपेज है इर्ची, जहां पर ये ट्रेन पहुंचने वाली है, जिसके बाद में झांसी जंक्शन पर पहुंचेगी। इसके बाद में हम बैक आ जाते हैं और यहीं पर एक आपको ऑप्शन देखने को मिलता है मैप का। तो यहाँ पर मैप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने एक मैप डिस्प्ले हो जाता है, जहां पर आप ड्रैग करके जूम करके आप यहां पर देख सकते हैं किस स्टेशन से ट्रेन कहां पर जाने वाली है। यहां पर आपको सारी information देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर ग्रीन कलर का जो मार्क दिखाया गया है ये है सोर्स ट्रेन का, यहाँ से ट्रेन चलने वाली है। और यहीं पर जो ब्लू कलर का मार्क दिखाया गया है यहाँ पर ट्रेन आपको पहुँचाने वाली है। तो यहीं पर आपको एक सेकेंड ऑप्शन दिया गया है Live Status का, तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का डिस्प्ले आता है, जहां पर आपको दो स्टेशन के नेम चूज करने का ऑप्शन डिस्प्ले हो जाता है। तो यहां पर आप जिस भी स्टेशन से जिस स्टेशन के लिए यात्रा करने वाले हैं आपको चूज करना है। तो पहले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना स्टेशन का नाम टाइप करना है जहां से आप यात्रा करने वाले हैं। तो यहाँ पर नेम को जैसे ही टाइप करना स्टार्ट करेंगे आपके सामने सजेशन की लिस्ट डिस्प्ले हो जाती है, आपको चूज कर लेना है। इसके बाद में जिस भी स्टेशन के लिए यात्रा करने वाले हैं यहाँ इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको उस स्टेशन का नेम टाइप कर देना है। स्टेशन का नेम चूज करने के बाद में यहाँ पर एक आपको ऑप्शन दिखाई देता है जहाँ पर आपको चूज करना है टाइमिंग। तो यहाँ पर इस स्टेशन से कितने घंटों के अंदर ट्रेन इस स्टेशन को जाने वाली है यहाँ पर आपको चूज करना है। तो यहाँ पर सपोज मैं 8 आवर्स को चूज कर लेता हूँ। इसके बाद में आपको गेट डिटेल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ पर देखेंगे जो भी कानपुर सेंट्रल स्टेशन जो मैंने चूज किया था उस स्टेशन पर जो भी ट्रेन्स आने वाली हैं झांसी जाने के लिए आपको एक लिस्ट डिस्प्ले हो जाती है, जिससे अगर आप ट्रैवल करने वाले हैं तो आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं, आपको इधर उधर पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और साथ ही में यहाँ पर आपको प्लेटफॉर्म नंबर भी दिखाया गया है कि किस प्लेटफॉर्म पर वो ट्रेन आने वाली है। तो किसी भी ट्रेन की डिटेल को अगर आपको देखना है तो आपको उस ट्रेन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ट्रेन का जो भी समरी है दिखाया जाता है, अराइवल डिपार्चर के जो भी स्टेशन है आप यहाँ पर देख सकते हैं।
और यहाँ पर अपकमिंग नेक्स्ट स्टेप क्या है यहाँ पर ये भी देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको शो फुल डिटेल के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो यहाँ पर आप ट्रेन की लाइव लोकेशन को भी देख पाते हैं। इसी के साथ में नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है आपको Train Schedule का। तो किसी भी ट्रेन का शेड्यूल अगर आपको जानना है तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैंने जैसे ट्रेन का नेम लिख दिया है, अब आपको सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सर्च करेंगे तो आपके सामने दो ट्रेन के नाम दिखाई देते हैं। यहाँ पर आपको चार दिखाई दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे स्टेशन से एक जाने वाली है, एक आने वाली ट्रेन है। तो यहाँ पर आपको जिस भी स्टेशन से ट्रेवल करने वाले हैं चूज़ कर लेना है। यहाँ पर जैसे लखनऊ जंक्शन से मैं ट्रेन के बारे में जानना चाहता हूँ तो लखनऊ के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करते ही आपके सामने ट्रेन का जो शेड्यूल है आपके सामने डिस्प्ले आ जाता है। यहाँ पर आपको सभी ट्रेन के जो स्टेशन है आप देख सकते हैं किस किस स्टॉपेज पर जाने वाली है और वहाँ पर क्या टाइमिंग रहेगी, आप यहाँ पर ये भी इंफॉर्मेशन को देख सकते हैं। और कितनी डिस्टेंस है, किलोमीटर कितना है और फर्स्ट डे में पहुँचाएगी, सेकेंड डे में पहुँचाएगी, यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन को हासिल कर सकते हैं। इसके बाद में एक ऑप्शन दिया गया है आपको ट्रेन बिटवीन स्टेशन, तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप जिस भी स्टेशन पर जाने वाले हैं सेकंड ऑप्शन में चूज कर लेना है। इसके बाद में नीचे की तरफ एक ऑप्शन दिया गया है ट्रेन टाइप का, तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछा जाता है किस तरीके की ट्रेन को आप लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको कई सारी कैटेगरी दी गई हैं जिसमें मेल एक्सप्रेस है, जनरथ है, राजधानी है, पार्सल एक्सप्रेस है। किस तरीके की आप ट्रेन लेना चाहते हैं, आपको चूज करना चाहते हैं चूज कर सकते हैं। अदरवाइज आपको ऑल टाइप के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको गेट ट्रेन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इतना करते ही आपने जो भी स्टेशन को चूज़ किया है आपके सामने लिस्ट डिस्प्ले हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी ट्रेन्स हैं अवेलेबल हैं, उनका टाइमिंग आपको दिया गया है, ट्रेन नंबर दिया गया है और कितने घंटे के अंदर आपकी जर्नी कंप्लीट होगी, आप यहाँ पर वो भी इंफॉर्मेशन को देख सकते हैं। इसी के साथ में एक ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है कैंसिलेट ट्रेन का, इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सी ट्रेन है जो कैंसिल हुई है, उनका लिस्ट में नेम आपको यहाँ पर दिखाई दे जाता है। तो यहाँ पर किसी भी ट्रेन का अगर आप नेम को फाइंड करना चाहते हो तो यहाँ पर ट्रेन नंबर, ट्रेन का नेम लिख करके आप फाइंड कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली नेक्स्ट पेज पर जा करके ट्रेन को फाइंड कर सकते हैं। इसके बाद में ऑप्शन दिया गया है रीशेड्यूल का, तो जो भी ट्रेन कैंसिल होने के बाद में रीशेड्यूल हुई हैं यहाँ पर आपको उनका नेम दिखाया गया, यहाँ पर आप उनका नेम देख सकते हैं। अगला ऑप्शन यहाँ पर आपको दिया गया है Diverted Train का, तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी ट्रेन है जिनका रूट डाइवर्ट किया गया है आप उनकी यहाँ पर डिटेल देख सकते हैं, उनका नेम आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर किसी भी ट्रेन का जो रूट चेंज किया गया है तो उस रूट को आप देखना चाहते हैं तो किसी भी ट्रेन के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो अब आप देखेंगे यहाँ पर जो भी अपडेटेड उस ट्रेन का रूट है आपके सामने डिस्प्ले हो जाता है। यहाँ पर किस किस स्टेशन पर ट्रेन जाने वाली है, कितना टाइम लगेगा, सभी information को आप देख सकते हैं।
तो आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही में आपके मन में कोई सवाल है, किसी भी तरीके का सुझाव है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो मिलते हैं अपने नए किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।